Hello everyone, welcome back. स्वागत है सभी का। देखिए, आज का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जिन परीक्षाओं में भी हिंदी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी परीक्षाओं की तैयारी में लगे विद्यार्थियों का इस वीडियो को देखना अत्यंत महत्वपूर्ण है। देखिए, वीडियो थोड़ा लंबा होगा, इसलिए विद्यार्थियों को सलाह दी जाती है कि थोड़ा धैर्य बनाए रखें और वीडियो को प्रारंभ से अंत तक पूरा देखें। छोटी से छोटी चीज़ें कवर करा दूंगा। इसके बाद कभी भी शुद्ध अशुद्ध वाक्य जो भी आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, जिसमें हिंदी से संबंधित प्रश्न आते हों, वो कभी गलत नहीं होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक है शुद्ध अशुद्ध वाक्य। तो देखिए, पूरा बेसिक से समझाऊंगा एंड तक, ध्यान से सुनना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो वाक्य संबंधी अशुद्धियाँ होती हैं वो निम्न प्रकार की हो सकती हैं। चलिए कौन-कौन सी, पहले उनका एक हेडिंग बना लेते हैं, कौन-कौन सी हो सकती हैं। देखिए, एक तो हो सकती है वर्ण के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। वर्ण का मतलब आप समझ ही रहे होंगे, वर्ण मतलब अक्षर, या जो स्पेलिंग मिस्टेक होती है ना, उसी तरह से। अगली होती है देखिए लिंग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। तीसरी है वचन के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। नेक्स्ट है सर्वनाम के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ, विशेषण के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। नेक्स्ट है क्रिया के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ, अव्यय के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ, परसर्ग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। नेक्स्ट है विराम चिन्ह के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ, मुहावरे के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ, अनुपयुक्त प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ और अंत में है विविध अशुद्धियाँ। चलिए एक एक कर कर सबकी करेंगे हम चर्चा। तो देखिए, जो पहला था वो है वर्ण के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। देखिए, वर्ण क्या होता है? वर्ण होता है अक्षर। अक्षर का मतलब होता है स्पेलिंग। जैसे इंग्लिश में स्पेलिंग होती हैं, स्पेलिंग मिस्टेक होती है, पूरा सेंटेंसेस गलत हो जाता है एक छोटी सी स्पेलिंग से, वैसा हिंदी ग्रामर में भी होता है। इसमें क्या होता है, अगर छोटा सा वर्ण गलत हो जाए या गलत वर्ण का उपयोग किया जाए सेंटेंस में, तो पूरा का पूरा जो शब्द है वो अशुद्ध हो जाता है। चलिए उदाहरण देकर समझाते हैं, ध्यान से सुनिएगा।
देखिए पहला उदाहरण है इसका, एक तरफ अशुद्ध वाक्य लिखें, दूसरी तरफ शुद्ध लिखें, ध्यान से सुनना। चलिए पहला है, विधि द्वारा प्रवर्तनीय करार को संविदा कहते हैं। तो देखिए ये अशुद्ध वाक्य है, अब इसका शुद्ध क्या बनेगा? विधि द्वारा प्रवर्तनीय करार को संविदा कहते हैं। अब देखिए अंतर कहाँ हुआ, किस अक्षर की वजह से गलत हो गया पूरा सेंटेंसेस। तो देखिए वो है प्रवर्तनीय, तो यहाँ प्रवर्तनीय नहीं आएगा, यहाँ प्रवर्तनीय का प्रयोग होगा शुद्ध बनाते समय। चलिए समझ में आ गया होगा। अगला देखते हैं, अपराधी और निरपराधी में अंतर करना कठिन है। तो देखिए अशुद्ध वाक्य है, शुद्ध बनेगा, अपराधी और निरपराध में अंतर करना कठिन है। तो यहाँ देखिए गलतियाँ किसकी हो गई, केवल ई की मात्रा की हो गई। तो यहाँ निरपराधी का प्रयोग नहीं होगा, निरपराध का प्रयोग होगा। नेक्स्ट है, ईश्वर की कृपा से सानंदित पहुँच गया। तो देखिए अशुद्ध वाक्य है, शुद्ध बनेगा, ईश्वर की कृपा से सानंद पहुँच गया। तो देखिए यहाँ सा आनंदित की जगह सा आनंद का प्रयोग होगा। नेक्स्ट है, मैं घर सकुशल पूर्वक पहुँच गया। शुद्ध बनेगा, मैं घर सकुशल पहुँच गया। तो देखिए अंतर किसका हो गया, पूर्वक का उपयोग यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि देखिए सकुशल वह पहुँच गया, मतलब मैं सकुशल पहुँच गया घर पर। तो देखिए सकुशल में कुशल के साथ सा का यहाँ उपयोग हो गया, तो उसके साथ पूरा कंफर्ट हो गया, मतलब मैं घर सकुशल पहुँच गया पूरे कंफर्ट से। तो यहाँ पूर्वक लगाने की आवश्यकता नहीं है, पूर्वक लगाने पर ही वाक्य अशुद्ध हो गया, शुद्ध बना मैं घर सकुशल पहुँच गया। चलिए अगला देखते हैं, रविवार को साप्ताहिक अवकाश मिलता है। शुद्ध बनेगा, रविवार को साप्ताहिक अवकाश मिलता है। तो देखिए सीधा सीधा ऐसे भी पूछ लिया जाएगा कि इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है, तो साप्ताहिक नहीं होता है, साप्ताहिक होता है। चलिए आगे उदाहरण पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है इसका, कोमलांगिनी सीता जी राम के साथ वन गईं। तो इसका शुद्ध बनेगा, कोमलांगी सीता जी राम के साथ वन गईं। तो यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिए, कोमलांगिनी का प्रयोग नहीं, कोमलांगी का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट है, माननीय मंत्री जी आ रहे हैं। शुद्ध बनेगा, माननीय मंत्री जी आ रहे हैं। अंतर स्पष्ट हो गया होगा। नेक्स्ट, उसे वैधव्यता का जीवन जीना पड़ रहा है। शुद्ध बनेगा, उसे वैधव्य का जीवन जीना पड़ रहा है। तो वैधव्यता का प्रयोग नहीं होगा, वैधव्य का प्रयोग होगा। नेक्स्ट, उसने बुद्धिमानता का काम किया। शुद्ध बनेगा, उसने बुद्धिमानी का काम किया।
अंतर स्पष्ट हो गया होगा। बुद्धिमानता का प्रयोग नहीं करेंगे, बुद्धिमानी का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट, मुझे कोई पैतृक संपत्ति नहीं मिली, शुद्ध वाक्य बनेगा, मुझे कोई पैतृक संपत्ति नहीं मिली। तो देखिए पैतृक नहीं होता है, पैतृक होता है। अगला जो था देखिए प्रयोग हमारा, वो था लिंग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। वर्ण के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब दूसरा होता है लिंग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए इसमें होता क्या है, लिंग निर्धारण में भूल होने के कारण ये अशुद्धियाँ होती हैं। कैसी अशुद्धियाँ, चलिए उदाहरण देकर समझाता हूँ। एक तरफ अशुद्ध वाक्य लिखें, शुद्ध क्या बनेगा बताते हैं। चलिए पहला उदाहरण है, हमारी प्रदेश की सरकार जनता की सहायतार्थ बैंक खोल रही है। अब देखिए आपको त्रुटि आपको पकड़ ली होगी आपने, शुद्ध बनेगा, हमारे प्रदेश की सरकार जनता के सहायतार्थ बैंक खोल रही है। मतलब सामान्य भाषा में देखा जाए तो जो हमारे प्रदेश की सरकार है वो जनता की सहायता करने के लिए बैंक खोल रही है। तो देखिए सारा का सारा जो वाक्य है वो वैसे का वैसा ही है। अंतर कहाँ हुआ, हमारी के स्थान पर हमारे का प्रयोग करके पूरा वाक्य शुद्ध हो गया। चलिए अगला उदाहरण देखते हैं। परीक्षा का सारा प्रणाली बदल देना चाहिए, शुद्ध बनेगा, परीक्षा की सारी प्रणाली बदल देनी चाहिए। नेक्स्ट, उसके आँख से आंसू निकल पड़ा, शुद्ध बनेगा, उसकी आँख से आंसू निकल पड़े। तो देखिए पड़ा के स्थान पर पड़े कर दिया तो वाक्य शुद्ध हो गया। यही होती हैं लिंग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ कि किस तरह का लिंग निर्धारण हमको किस वाक्य में किस प्रकार करना है। चलिए अगला उदाहरण है, दही खट्टी है। तो देखिए देखा जाए तो खट्टी एक स्त्रीलिंग शब्द हो गया, लेकिन यहाँ शुद्ध क्या होगा, पुल्लिंग, दही खट्टा है। नेक्स्ट, वह सातवें कक्षा में पढ़ता है, शुद्ध बनेगा, वह सातवीं कक्षा में पढ़ता है। नेक्स्ट, लड़के और लड़कियाँ पढ़ रही हैं, शुद्ध बनेगा, लड़के और लड़कियाँ पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट, राम ने पुस्तक खरीदा, शुद्ध बनेगा, राम ने पुस्तक खरीदी। नेक्स्ट, मोती सीपी में पलती है, शुद्ध बनेगा, मोती सीपी में पलता है। देखिए डिफरेंस किसका हुआ, पलती और पलता का। नेक्स्ट, राम और सीता वन गईं, शुद्ध, राम और सीता वन गए, मतलब दो जने हैं। यहाँ गई लगाकर दोनों को स्त्रीलिंग बना दिया, राम को भी और सीता को भी। और यहाँ देखिए राम और सीता वन गए, मतलब दोनों एक साथ गए, तो यहाँ स्त्रीलिंग गई का प्रयोग नहीं होगा, गए का प्रयोग होगा।
अगला और अंतिम इसका उदाहरण है, उसे देखकर मेरी होश उड़ गए। शुद्ध बनेगा, उसे देखकर मेरे होश उड़ गए। तो देखिए यहाँ सारे के सारे जो दस के दस इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल थे, उदाहरण थे लिंग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियों के, वो कवर हो गए हैं। अब चलिए अगले प्रकार की तरफ बढ़ते हैं, वो है वचन के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए किस प्रकार की होती हैं। तो वचन क्या होते हैं, देखिए संज्ञा हो गया, सर्वनाम हो गया, विशेषण हो गया, क्रिया हो गई, ये सब जिस रूप में संख्या का बोध होता है इनमें, उसे वचन कहते हैं। वचन संबंधी अशुद्धियाँ तथा उनके शुद्ध प्रयोग के कुछ उदाहरण देखिए इस प्रकार हैं। कौन कौन से अशुद्ध वाक्य बोलूँगा फिर उसका शुद्ध बोलूँगा। पहला है, राम ने दस कुंतल कोयले खरीदे। अब देखिए शुद्ध बनेगा, राम ने दस कुंतल कोयला खरीदा, कोयले नहीं। नेक्स्ट, उसने पाँच कचौड़ी खाई। शुद्ध बनेगा, उसने पाँच कचौड़ियाँ खाईं। तो देखिए उसने जब एक से ज़्यादा, अगर वो एक कचौड़ी खाता तो यहाँ कचौड़ी सही हो जाता, लेकिन उसने एक से ज़्यादा खा ली, मतलब पाँच खा ली, तो वो कचौड़ियाँ का जो हो गया वो पुल्लिंग हो गया, मतलब कचौड़ियाँ हो गया। नेक्स्ट, अपने सामानों को संभाल कर रखिए। शुद्ध बनेगा, अपने सामान को संभाल कर रखिए। तो यहाँ सामानों नहीं होगा, सामान का प्रयोग होगा। अगला है, उसका प्राण पखेरु उड़ गया। शुद्ध बनेगा, उसके प्राण पखेरु उड़ गए। नेक्स्ट है, आपकी महानताओं से सभी लोग परिचित हैं। शुद्ध बनेगा, आपकी महत्ता से सभी लोग परिचित हैं। नेक्स्ट, भ्रमर पुष्पों के परागों को चूसता है। देखिए परागों को का प्रयोग हो गया यहाँ पर, शुद्ध बनेगा, भ्रमर पुष्पों के पराग चूसता है। को लगाने की आवश्यकता नहीं है, वाक्य हो जाएगा अशुद्ध। चलिए आगे देखते हैं। श्रीमान क्या सोच रहा। देखिए आपको अशुद्ध लग रहा होगा, ये शुद्ध बनेगा, श्रीमान क्या सोच रहे हैं। यहाँ पर आदर दिया है, यहाँ आदर छीन लिया है। नेक्स्ट, प्रत्येक ग्राहकों को पत्रिका पहुँच चुकी है। शुद्ध बनेगा, प्रत्येक ग्राहक को पत्रिका पहुँच चुकी है। नेक्स्ट, सभी वर्ग के लोग उपस्थित थे। शुद्ध बनेगा, सभी वर्गों के लोग उपस्थित थे, मतलब बहुत सारे वर्ग थे, एक से ज़्यादा वर्ग थे, इसलिए वर्ग के स्थान पर वर्गों का प्रयोग हुआ है। अंतिम उदाहरण है इसका, प्रकृति की सुंदरताओं ने मेरा मन मोह लिया, शुद्ध बनेगा। प्रकृति की सुंदरता ने मेरा मन मोह लिया। सुंदरताओं का प्रयोग नहीं होगा, सुंदरता का प्रयोग होगा। देखिए अगला जो इसका प्रकार है वो है सर्वनाम के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए ये क्या होती हैं, थोड़ा समझ लेते हैं, फिर उदाहरण देकर समझाता हूँ। देखिए सर्वनाम उस विकारी शब्द को कहते हैं जो पूर्वापार संबंध से किसी भी संज्ञा के बदले आता है। सर्वनाम संबंधी अशुद्धियाँ और उनके उदाहरण कुछ इस प्रकार हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अशुद्ध बोलूँगा फिर उसका शुद्ध बताऊंगा। देखिए पहला अशुद्ध वाक्य है सर्वनाम के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। देखिए मैंने मेरा काम कर लिया, तो देखिए ये वाक्य क्या है, इसका शुद्ध बनेगा। देखिए मेरा तो आना नहीं चाहिए, अपना आना चाहिए, तो देखिए शुद्ध बनेगा मैंने अपना काम कर लिया। नेक्स्ट, जो लोग अंदर आना चाहते हैं वह आ सकते हैं, शुद्ध बनेगा। जो लोग अंदर आना चाहते हैं वे आ सकते हैं, तो देखिए वे आ सकते हैं ना कि वह आ सकते हैं। तो वे मतलब जैसा अंग्रेजी में होता है ना दे, वह मतलब ही, तो यहाँ उसी तरह से हिंदी ग्रामर में भी होता है। तो चलिए अगला देखते हैं उदाहरण। माता जी मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है, शुद्ध बनेगा। माता जी मुझे आपकी बहुत याद आती है। तो देखिए तुम्हारी और आपके कारण ये वाक्य पूरा अशुद्ध हो गया है। तो शुद्ध बनाने के लिए इसमें आपकी का प्रयोग होकर ये वाक्य शुद्ध हो गया। चलिए अगला देखते हैं। राम ने सुरेश से कहा तुम घर चलो, हम दो घंटे बाद आएंगे, शुद्ध बनेगा। राम ने सुरेश से कहा तुम घर चलो, मैं दो घंटे बाद आऊँगा। देखिए हम और मैं का यहाँ पर अंतर स्पष्ट आपको हो गया होगा, सर्वनाम संबंधी जो अशुद्धियाँ हैं। चलिए अगला देखते हैं। उसके हाथ में जो कलम है यह मेरी है, शुद्ध बनेगा। उसके हाथ में जो कलम है वह मेरी है, क्योंकि उसके हाथ में है, वो उधर खड़ा है, वह मेरी है। तो यह तो का प्रयोग तो तब होता ना जब वो मेरे पास होती। तो देखिए इसलिए उसके हाथ में जो कलम है वह मेरी है। नेक्स्ट, यह मेरे पिताजी हैं, शुद्ध बनेगा। ये मेरे पिताजी हैं। नेक्स्ट, जो कुछ मेरी है सब आपकी है, शुद्ध बनेगा। जो कुछ मेरा है सब आपका है। अगला उदाहरण है, तू बड़ा हो गया है तुम्हारी शादी करा दूं, शुद्ध बनेगा। तू बड़ा हो गया है तेरी शादी करा दूं, ना कि तुम्हारी। नेक्स्ट, मोहन आप आकर क्षमा मांगेंगे, मोहन आप आकर क्षमा मांगेगा, तो शुद्ध बनेगा मोहन स्वयं आकर क्षमा मांगेगा, आप आकर नहीं। अंतिम उदाहरण है सर्वनाम के प्रयोग संबंधी अशुद्धियों का। आपका भवदीय सुरेश, शुद्ध वाक्य बनेगा भवदीय सुरेश। भवदीय सुरेश में आपका, तुम्हारा सब कुछ इंक्लूड हो गया है, इसलिए आपका लगाने की यहाँ आवश्यकता नहीं है। या फिर कोई लेटर लिखते हैं तो जो अंत में लिखते हैं भवदीय सुरेश, भवदीय रमेश, तो आपके की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है, क्योंकि भवदीय के अंदर ही सारी की सारी आदर सत्कार सब शामिल है, तो भवदीय सुरेश। अगला देखिए इसका प्रकार है वो क्या था, विशेषण के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। तो चलिए समझते हैं उदाहरण देकर किस तरह से होती हैं। पहला उदाहरण है, उन्होंने इस विषय पर भारी अध्ययन किया है। तो देखिए क्या अध्ययन भारी होता है? नहीं, अध्ययन गहरा होता है, गहन अध्ययन, गहन चिंतन, तो शुद्ध बनेगा उन्होंने इस विषय पर गहरा अध्ययन किया है। नेक्स्ट, उसका कद मुझसे बड़ा है। तो कद बड़ा होता है या उम्र बड़ी होती है? कद तो लंबा छोटा होता है शायद, हाँ सही समझे, तो शुद्ध बनेगा उसका कद मुझसे लंबा है। नेक्स्ट, उस नदी का पाट बहुत लंबा है, शुद्ध बनेगा उस नदी का पाट बहुत चौड़ा है। नेक्स्ट, वह खाई बहुत नीची है। तो खाई ऊंची नीची होती है क्या या गहरी होती है? शुद्ध बनेगा वह खाई बहुत गहरी है। नेक्स्ट, मैं तुम्हारे लिए बहुत पुस्तकें लाया हूँ, शुद्ध बनेगा मैं तुम्हारे लिए कई पुस्तकें लाया हूँ। नेक्स्ट, उसकी कटार छोटी है, शुद्ध बनेगा उसकी कटार पतली है। अगला उदाहरण है, एक लंबे मैदान में खेल हो रहा है। तो क्या मैदान लंबा होता है? नहीं, एक विशाल मैदान में खेल हो रहा था। तो देखिए यहाँ है नहीं था, एक लंबे मैदान में खेल हो रहा था, तो शुद्ध बनेगा एक विशाल मैदान में खेल हो रहा था। नेक्स्ट, वह सुंदर गुणों से युक्त है। तो क्या गुण सुंदर होते हैं? नहीं, गुण अच्छे बुरे होते हैं, वह अच्छे गुणों से युक्त है। नेक्स्ट, रास्ते में कुछ वृक्ष मिले, शुद्ध बनेगा रास्ते में कई वृक्ष मिले। चलिए अंतिम जो इसका उदाहरण है वो देखते हैं। तुमने अति निकृष्ट भूल की, शुद्ध बनेगा तुमने भारी भूल की। तो यहाँ पर देखिए अति निकृष्ट का प्रयोग नहीं करेंगे, वाक्य अशुद्ध हो जाएगा। तुमने भारी भूल की, या फिर कोई दूसरा उदाहरण होता तो उसमें होता उसने भारी भूल की।
तो चलिए अगला जो प्रकार है वो है क्रिया के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। तो चलिए उदाहरण देकर समझाता हूँ किस तरह से होती हैं क्रिया के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। पहला उदाहरण है, अशुद्ध है, दूसरी तरफ शुद्ध होगा। आप वहाँ जाने सकेंगे, शुद्ध बनेगा, आप वहाँ जा सकेंगे। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने उस पत्र पर हस्ताक्षर बना दिया। तो देखिए हस्ताक्षर क्या बनाया जाता है? खाना बनाया जाता है, शुद्ध बनेगा, मैंने उस पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया। नेक्स्ट, उसका कहना था कि आप उसे जानते हो, शुद्ध बनेगा, उसका कहना था कि आप उसे जानते हैं, न कि हो। नेक्स्ट, वह भोजन खा चुका है, शुद्ध बनेगा, वह भोजन कर चुका है। अगला है, दूसरों के चरित्र पर अकारण ही कीचड़ नहीं डालना चाहिए। देखिए कीचड़ अगर मान लीजिए किसी सड़क पर पड़ा है और वहाँ से एक गाड़ी गुजरती है, तो गाड़ी ने कीचड़ दूसरे आदमी पर डाला या उछाला? तो यहीं देखिए शुद्ध बनेगा, दूसरों के चरित्र पर अकारण ही कीचड़ नहीं उछालना चाहिए, न कि डालना चाहिए। नेक्स्ट, होली का रंग थोड़ी है जो डालेंगे। अगला है, चोरी करते हुए पकड़े जाने पर उस पर घड़ों पानी गिर गया। शुद्ध बनेगा, चोरी करते हुए पकड़े जाने पर उस पर घड़ों पानी पड़ गया। नेक्स्ट, कृपया उत्तर शीघ्र देने की कृपा करें, शुद्ध बनेगा, कृपया उत्तर शीघ्र दें, न कि कृपा करें। नेक्स्ट उदाहरण, उसने नौकरी छोड़ दिया, शुद्ध, उसने नौकरी छोड़ दी। नेक्स्ट है, मैं उसे सहायता देना चाहता हूँ, शुद्ध बनेगा, मैं उसकी सहायता करना चाहता हूँ, न कि देना चाहता हूँ। अगला उदाहरण है, कृपया एक गिलास पानी पिलाइए, शुद्ध बनेगा, कृपया एक गिलास पानी दीजिए, क्योंकि पानी दिया जा सकता है, उसके मुंह में लगा के किसी को पिलाएंगे तो नहीं। मान लीजिए आपके घर में मेहमान आए तो आप पानी उनके हाथों तक ही तो दोगे या उनके आगे कर दोगे, सर्व कर दोगे, तो वो खुद ही उठा के पियेंगे। हाँ, अगर कोई बीमार है, एक एक्सेप्शन केस है, तो उसके मुंह में जाके, कोमा में पड़ा है या फिर हाथ पैर उठा नहीं सकता, तो उसको पानी हम उसके मुंह लगा के दे सकते हैं, मुंह तक पहुंचा सकते हैं मतलब। अब देखिए अगला जो इसका प्रकार है वो है अव्यय के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए अव्यय क्या होते हैं, थोड़ा कुछ समझ लेते हैं पहले। देखिए अव्यय का प्रयोग करते समय निम्न बातों पर ध्यान देना पहले आप, कौन-कौन सी बातें हैं वो। देखिए परस्पर या आपस में से केवल एक का ही प्रयोग होगा।
यदि एक शब्द में, सॉरी, एक वाक्य में परस्पर और आपस में एक साथ आ गए तो वहाँ उनमें से एक का प्रयोग होगा, दोनों का प्रयोग होता है तो वहाँ वाक्य अशुद्ध होता है। अगला नियम क्या कहता है? अव्यय के प्रयोग संबंधी अशुद्धियों का, केवल और मात्र का प्रयोग एक साथ ना करें। अगला है, कालवाचक अव्यय के साथ काल या समय शब्द का प्रयोग ना करें। फिर से बता देता हूँ, कालवाचक अव्यय के साथ काल या समय शब्द का प्रयोग ना करें। वो किस तरह से होता है वो अभी उदाहरण देकर समझाऊंगा। नेक्स्ट नियम है, यद्यपि के साथ तथापि तथा क्यों के साथ इसलिए का प्रयोग होगा। नेक्स्ट नियम, जितना के साथ उतना शब्द का प्रयोग होगा और ज्यों के साथ त्यों का प्रयोग होगा तथा जैसे के साथ तैसे शब्द का प्रयोग किया जाना चाहिए। अगला नियम क्या है इसका? देखिए अगला कोई नियम है, अब शुरू करते हैं सीधे उदाहरण। देखिए अव्यय के प्रयोग संबंधी उदाहरण इस प्रकार हैं। पहला अशुद्ध है, उसका शुद्ध बनेगा, बताऊंगा। पहला उदाहरण, वह आएगा, सॉरी, वह जब आएगा तो मैं चलूँगा, शुद्ध बनेगा। यदि वह आएगा तो मैं चलूँगा। देखिए सीधा पकड़ में आ रहा होगा आपको नियम जो बताए थे अभी। वह जब आएगा तो मैं चलूँगा, अशुद्ध है, शुद्ध बनेगा। यदि वह आएगा तो मैं चलूँगा, क्योंकि यहाँ संभावना उसकी आएगा नहीं आएगा ये कंफर्म नहीं है, कंफर्मेशन नहीं मिला है, इसलिए शुद्ध बनेगा। यदि वह आएगा तो मैं चलूँगा। अगला उदाहरण है, वह धीरे धीरे से भोजन कर रहा था, शुद्ध बनेगा। वह धीरे धीरे भोजन कर रहा था, से लगाने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट है, वह अत्यंत ही सुस्त है। जब अत्यंत सुस्त है तो ही लगाने की आवश्यकता क्या है, शुद्ध बनेगा। वह अत्यंत सुस्त है। नेक्स्ट, राम कल सुबह के समय लखनऊ गया, शुद्ध बनेगा। राम कल सुबह लखनऊ गया, तो यहाँ पर के समय लगाने की आवश्यकता नहीं है, सीधे सीधे वाक्य शुद्ध हो जाएगा। राम कल लखनऊ गया या राम परसों लखनऊ गया या राम कल लखनऊ जाएगा। नेक्स्ट, ज्यों ही स्टेशन पहुंचा वैसे ही बस चली गई। तो देखिए ऊपर क्या नियम बताया था, ज्यों के साथ त्यों का प्रयोग करेंगे, शुद्ध बनेगा। ज्यों ही वह स्टेशन पहुंचा त्यों ही बस चली गई। नेक्स्ट, उनकी परस्पर आपस में खूब पटती है। देखिए ऊपर नियम क्या था अव्यय का, परस्पर और आपस में एक साथ प्रयोग ना करें, शुद्ध बनेगा। उनकी आपस में खूब पटती है। नेक्स्ट, उसके घर केवल मात्र मैं ही निमंत्रित था। देखिए केवल और मात्र का प्रयोग एक साथ नहीं होगा, शुद्ध बनेगा उसके घर केवल मैं निमंत्रित था। नेक्स्ट, मैं केवल इसलिए यहाँ आया था। शुद्ध बनेगा मैं इसलिए यहाँ आया था। नेक्स्ट उदाहरण, सीता गाती गाती नदी तक गई। शुद्ध बनेगा सीता गाते गाते नदी तक गई, ना कि गाती गाती। नेक्स्ट, यद्यपि वह निर्धन है तब भी बहुत ईमानदार है। देखिए यद्यपि के स्थान पर किसका प्रयोग होगा, नियम क्या बताए थे अभी, तथापि। शुद्ध बनेगा यद्यपि वह निर्धन है तथापि बहुत ईमानदार है। नेक्स्ट उदाहरण, तुम अवश्य ही जाना। शुद्ध बनेगा तुम अवश्य जाना, ही का प्रयोग नहीं होगा। नेक्स्ट, मंत्री जी ने मेरी बातें ध्यानपूर्वक से सुनी। देखिए से ही यहाँ गलत है, शुद्ध बनेगा मंत्री जी ने मेरी बातें ध्यानपूर्वक सुनी। नेक्स्ट, तुम जहाँ भी जा रहे हो उस जगह मुझे भी साथ ले चलो। शुद्ध बनेगा तुम जहाँ भी जा रहे हो वहाँ मुझे भी लेते चलो। नेक्स्ट, वह प्रायः बार बार मेरे घर आता था। शुद्ध बनेगा वह प्रायः मेरे घर आता था, तो बार बार लगाने की यहाँ आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट, कदाचित काश तुम पहले मिल गए होते तो मेरा नुकसान ना होता। शुद्ध बनेगा काश तुम पहले मिल गए होते तो मेरा यह नुकसान ना होता। देखिए यहाँ कदाचित का प्रयोग नहीं होगा, काश तुम पहले मिल गए होते तो मेरा यह नुकसान ना होता। नेक्स्ट, मान लो यदि वह परीक्षा में उत्तीर्ण ना हो तो क्या होगा। शुद्ध बनेगा मान लो वह परीक्षा में उत्तीर्ण ना हो तो क्या होगा। तो देखिए अंतर किस चीज़ का हुआ, मान लो वह, मान लो यदि वह परीक्षा में उत्तीर्ण ना हो तो क्या होगा, मान लो वह परीक्षा में उत्तीर्ण ना हो तो क्या होगा। देखिए यहाँ यदि का प्रयोग नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट, उसने मुझे गुनगुने गर्म पानी से यह दवा लेने को कहा। तो देखिए यहाँ पर गुनगुने और गर्म एक साथ उपयोग नहीं होगा या प्रयोग नहीं होगा, एक का उपयोग, एक का प्रयोग करेंगे। तो उसने मुझे गुनगुने पानी से यह दवा लेने को कहा क्योंकि गर्म पानी से तो मुंह जल जाता भैया। नेक्स्ट, उसका व्यवहार रुक्ष है लेकिन फिर भी उसका हृदय निर्मल है। शुद्ध बनेगा उसका व्यवहार रुक्ष है लेकिन उसका हृदय निर्मल है। तो शुद्ध बनाने के लिए क्या किया, फिर भी का उपयोग नहीं किया।
नेक्स्ट, किसी और दूसरे से यह काम करा लीजिए। तो देखिए और और दूसरा एक जैसे अर्थ निकाल रहे हैं, तो किसी दूसरे से यह काम करा लीजिए। अंतिम उदाहरण है अव्यय के प्रयोग संबंधी अशुद्धियों का। सिवाय तुमको छोड़कर इस संकट में किसी ने साथ नहीं दिया। शुद्ध बनेगा, सिवाय तुम्हारे इस संकट में किसी ने साथ नहीं दिया। तो देखिए अव्यय के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ के जितने जो मोस्ट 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 सेंटेंसेस या वाक्य बन सकते थे वो मैंने कवर करा दिए हैं। उम्मीद है कि गलती नहीं की जाएगी आपके द्वारा। तो चलिए अगला प्रकार देखते हैं, वो है परसर्ग के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। तो देखिए परसर्ग को कारक चिन्ह अथवा विभक्ति भी कहते हैं और परसर्ग का उचित प्रयोग ना करने पर वाक्य अशुद्ध हो जाता है। अब देखिए करके बताता हूँ कि परसर्ग का प्रयोग करते कैसे हैं वाक्य में। चलिए अशुद्ध लिखता हूँ एक तरफ, दूसरी तरफ शुद्ध लिखे हैं। उसने भोजन कर रहा था, उसने भोजन कर रहा था। तो देखिए वह भोजन कर रहा था, पता चल गया होगा आपको परसर्ग क्या होता है। नेक्स्ट उदाहरण है, वह छत में गई, शुद्ध बनेगा वह छत पर गई। नेक्स्ट, कल रात में मेरे घर कई मेहमान आए, शुद्ध बनेगा कल रात को मेरे घर कई मेहमान आए। नेक्स्ट, कुर्सी को यहाँ रखो, कुर्सी यहाँ रखो। मुझको घर जाना था, मुझे घर जाना था। वह मेरे पैरों में गिर पड़ा, शुद्ध बनेगा वह मेरे पैरों पर गिर पड़ा। तो देखिए पैरों के अंदर तो घुसेगा नहीं वो, में का मतलब इन मतलब अंदर, तो वह मेरे पैरों पर गिर पड़ा। वह कचौड़ी को खा रहा है, वह कचौड़ी खा रहा है। नेक्स्ट, मैं प्रत्येक रविवार में घर जाता हूँ, शुद्ध बनेगा मैं प्रत्येक रविवार को घर जाता हूँ। मुझे तुम पुराने पते से पत्र देना, शुद्ध बनेगा मुझे, शुद्ध बनेगा तुम मुझे पुराने पते पर पत्र देना, ना कि पुराने पते से पत्र देना। फिर से रिपीट कर देता हूँ, मुझे तुम पुराने पते से पत्र देना, शुद्ध बनेगा तुम मुझे पुराने पते पर पत्र देना। नेक्स्ट है, वह देश के संस्कृति का बहुत सम्मान करता है। तो देखिए वह देश के संस्कृति का बहुत सम्मान नहीं करता है, वह देश की संस्कृति का बहुत सम्मान करता है। तो देखिए अंतर किस चीज़ का हुआ, के और की के चक्कर में पूरा वाक्य हो गया अशुद्ध। तो चलिए अगला देखते हैं।
अगला उदाहरण है, मैं बच्चों को खिलौने लाया हूँ। शुद्ध बनेगा, मैं बच्चों के लिए खिलौने लाया हूँ। नेक्स्ट है, वह अध्यापक के साथ पढ़ता है। शुद्ध बनेगा, वह अध्यापक से पढ़ता है। नेक्स्ट, वह भूख से तड़प रहा है। शुद्ध बनेगा, वह भूख से तड़प रहा है। रिपीट कर देता हूँ, थोड़ी त्रुटि मैंने कर दी है। अशुद्ध था, वह भूख में तड़प रहा है। शुद्ध बनेगा, वह भूख से तड़प रहा है। नेक्स्ट, प्रतिदिन दोपहर में विद्यालय बंद हो जाता है। शुद्ध बनेगा, प्रतिदिन दोपहर को विद्यालय बंद हो जाता है, ना कि में। नेक्स्ट और अंतिम उदाहरण, शर्म से उसने अपने सिर को नीचा कर लिया। शुद्ध बनेगा, शर्म से उसने अपना सिर नीचा कर लिया, ना कि सिर को नीचा कर लिया। तो देखिए पूरी हो गई हैं। अगला जो प्रकार था वो था विराम चिन्ह के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए विराम चिन्ह का प्रयोग तो आपको थोड़ा बहुत आता ही होगा, चलिए मैं बताता हूँ किस तरह से। और विराम चिन्ह की वजह से, जैसे विराम चिन्ह कौन कौन से हो गए, पूर्ण विराम हो गया, अर्ध विराम हो गया, कहाँ कोमे का प्रयोग करना है, कहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करना है, कहाँ फुल स्टॉप का प्रयोग करना है। चलिए समझते हैं उदाहरण देकर। पहला उदाहरण है, रोको मत जाने दो। शुद्ध बनेगा, रोको मत जाने दो। तो देखिए रोको के आगे कोमा लगाया है, अथवा रोको मत जाने दो। नेक्स्ट है, अरे वह कब आया। तो शुद्ध बनेगा, अरे वह कब आया। देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग होगा। नेक्स्ट है, उसने कहा तुम मूर्ख हो। शुद्ध बनेगा, उसने कहा तुम मूर्ख हो। तो देखिए तुम मूर्ख हो को किस तरह से लिखा है आपको दिख रहा होगा इन्वर्टेड कोमा के अंदर। नेक्स्ट है, वह रोते रोते थक गई। शुद्ध बनेगा, वह रोते रोते थक गई। नेक्स्ट, ध्यान दीजिएगा किस तरह से लिखा है। नेक्स्ट है, Shri Shiv Shankar M A D Phil एक महान लेखक हैं। Shri Shiv Shankar M A D Phil एक महान लेखक हैं। शुद्ध बनेगा, Shri Shiv Shankar M A D Phil एक महान लेखक हैं। देख लीजिए किस प्रकार लिखा है और अशुद्ध में किस प्रकार लिखा है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखते हैं, जो प्रकार था इसका क्या था, वह है मुहावरे के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए मुहावरे लोकोक्ति तो आपको पता ही होंगे क्या होते हैं। तो चलिए देखते हैं, कुछ उदाहरण देकर समझाते हैं। देखिए पहला एग्जाम्पल है, चोर दुम दबाकर चला गया।
शुद्ध बनेगा, चोर दुम दबाकर भाग गया, क्योंकि अगर चलने लगता ना तो पकड़ा जाता, मार पिटती, जेल हो जाती, इसलिए भागना पड़ेगा भैया, बचना है तो। नेक्स्ट, आजकल मामूली नौकरी पाने के लिए भी तलवा चूमना पड़ता है। तो क्या तलवा चूमना पड़ता है, ऐसा उदाहरण है? तलवा चाटना तो सुना था भैया, तो शुद्ध बनेगा, आजकल मामूली नौकरी, सॉरी, आजकल मामूली नौकरी पाने के लिए भी तलवा चाटना पड़ता है। तो समझ में आ गया होगा मुहावरे किस तरह से प्रयोग होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल, शत्रुओं के उन्नति देखकर उसके सीने पर सांप चलता है। तो सांप चलते नहीं, लौटते हैं। शत्रुओं की उन्नति देखकर उसकी छाती पर सांप लौटते हैं, सीने पर नहीं। नेक्स्ट उदाहरण, मेरी शिकायत सुनते ही वह आग बबूली हो गई। शुद्ध बनेगा, मेरी शिकायत सुनते ही वह आग बबूला हो गया। त्रुटि हो गई। मेरी शिकायत सुनते ही वह आग बबूला हो गई। अशुद्ध क्या था इसका? मेरी शिकायत सुनते ही वह आग बबूली हो गई। तो आग बबूली नहीं हो गई, आग बबूला हो गई। नेक्स्ट, जेब काट कर जेब कतरा तुरंत दोनों ग्यारह हो गया। तो जेब काट कर जेब कतरा तुरंत दोनों ग्यारह नहीं हुआ, नौ दो ग्यारह हो गया। नेक्स्ट है, राम की स्त्री गूलर का फूल है। तो राम की स्त्री गूलर का फूल नहीं है, राम की स्त्री चाँद का टुकड़ा है। नेक्स्ट, क्योंकि सुंदरता गूलर के फूल में नहीं, चाँद में होती है। नेक्स्ट, अपनी सुंदरता के अभिमान में उसके अंग फूले ना समाते। शुद्ध बनेगा, अपनी सुंदरता के अभिमान में उसके पैर जमीन पर नहीं पड़ते। नेक्स्ट है, ईश्वर जब देता है छप्पर तोड़ कर देता है। तो आपने सुना होगा मुहावरा क्या कहता है, छप्पर तोड़ने वाला मुहावरा है, छप्पर फाड़ने वाला। तो समझ ही गए होंगे शुद्ध क्या बनेगा, ईश्वर जब देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है। अगला उदाहरण है, मैंने उसे टका सा उत्तर दे दिया। शुद्ध बनेगा, मैंने उसे टका सा जवाब दे दिया। नेक्स्ट, जीती मक्खी खाई नहीं जाती। शुद्ध बनेगा, जीती मक्खी निगली नहीं जाती। तो देखिए मुहावरे के प्रयोग संबंधी अशुद्धियों के महत्वपूर्ण एग्जाम्पल या उदाहरण पूर्ण हो गए हैं, कंप्लीट हो गए हैं। अगला प्रयोग देखते हैं, वो क्या है? वो है अनुपयुक्त प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अब देखिए अनुपयुक्त प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ किस प्रकार हो सकती हैं वाक्य में, चलिए बताता हूँ।
पहला उदाहरण, कोलंबस ने अमेरिका का आविष्कार किया, शुद्ध बनेगा। कोलंबस ने अमेरिका का अन्वेषण किया, ना कि आविष्कार किया। नेक्स्ट, लिपिक ने अधिकारी के समक्ष प्रालेख स्वीकृतार्थ प्रस्तुत किया, शुद्ध बनेगा। लिपिक ने अधिकारी के समक्ष प्रालेख अनुमोदनार्थ प्रस्तुत किया। तो देखिए स्वीकृतार्थ नहीं, अनुमोदनार्थ का प्रयोग होगा। नेक्स्ट, भावी परीक्षा में उसे प्रवेश ना मिल सकेगा, शुद्ध बनेगा। आगामी परीक्षा में उसे प्रवेश ना मिल सकेगा, ना कि भावी परीक्षा में। नेक्स्ट है, उसकी अलौकिक योग्यता के कारण सभी लोग इसे मानते हैं, शुद्ध बनेगा। उसकी असाधारण योग्यता के कारण सभी लोग उसे मानते हैं। तो इसे के स्थान पर उसे का प्रयोग और अलौकिक योग्यता के स्थान पर असाधारण योग्यता का प्रयोग। नेक्स्ट है, मुझे भय है कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाएंगे, शुद्ध बनेगा। मुझे आशंका है कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाएंगे, ना कि भय। नेक्स्ट है, जिला औषधालय में ग्यारह डॉक्टर हैं, शुद्ध बनेगा। जिला चिकित्सालय में ग्यारह डॉक्टर हैं, ना कि औषधालय में। देखिए औषधालय में तो केवल औषधियाँ ही रहती हैं, लेकिन चिकित्सालय में रहते हैं चिकित्सक। चलिए अगला देखते हैं उदाहरण। विलंब से पत्रोत्तर देने को मुझे दुख है, शुद्ध बनेगा। विलंब से पत्रोत्तर देने के लिए मुझे खेद है, ना कि दुख है। अगला उदाहरण है, भारत में सत्तर प्रतिशत व्यक्ति अशिक्षित हैं, शुद्ध बनेगा। भारत में सत्तर प्रतिशत व्यक्ति निरक्षर हैं, ना कि अशिक्षित। नेक्स्ट, ताजमहल विश्व के विशाल भवनों में से एक है, शुद्ध बनेगा। ताजमहल विश्व के भव्य भवनों में से एक है। तो ताजमहल जो उसकी जो दिखाता है अपनी भव्यता को दिखाता है, भव्यता प्रस्तुत करता है, ना कि अपनी विशालता। विशाल तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ताजमहल अपनी भव्यता और सुंदरता के कारण जाना जाता है। अंतिम उदाहरण है अनुपयुक्त संबंधी, अनुपयुक्त प्रयोग संबंधी अशुद्धियों का। डाकुओं के खतरे से सारा गांव थर्राता था, शुद्ध बनेगा। डाकुओं के आतंक से सारा गांव थर्राता था, ना कि डाकुओं के खतरे से। चलिए अगला और अंतिम जो प्रयोग है वो है विविध अशुद्धियाँ। तो विविध अशुद्धियाँ में तो विभिन्न प्रकार की एक मिक्सचर टाइप की अशुद्धियाँ हो जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, उदाहरण देकर समझाता हूँ क्या होती हैं विविध अशुद्धियाँ। वह ऐसा व्यक्ति है जिसका कोई अंग टूट टूटा है, शुद्ध बनेगा। वह विकलांग है। तो देखिए समझ गए होंगे आप विविध अशुद्धियाँ किस प्रकार की होती हैं। मतलब एक छोटी सी बात कह के उसका पूरा करेक्टर डिस्क्राइब कर दिया।
अगला एग्जाम्पल है, वह ठंडी जमी हुई आइसक्रीम अत्यधिक खाता है। शुद्ध बनेगा, वह आइसक्रीम बड़े चाव से खाता है। देखिए जो आइसक्रीम होती है वो पहले से ही ठंडी भी होती है और जमी हुई होती है। अगर वो पिघलेगी होगी या ठंडी नहीं होगी तो आइसक्रीम तो कहलाई नहीं वो फिर। तो वह ठंडी जमी हुई आइसक्रीम अत्यधिक नहीं खाता है, वह आइसक्रीम बड़े चाव से खाता है, यह इसका शुद्ध बनेगा। अगला है, नगर में सर्वत्र शांति थी, केवल वे दोनों मात्र ही झगड़ते हुए मिले। अब देखिए यहाँ केवल और मात्र का प्रयोग एक साथ कर दिया इन्होंने, शुद्ध बनेगा। नगर में सर्वत्र शांति थी, केवल वे दोनों झगड़ते हुए मिले, तो मात्र और ही हटा दिया, केवल वे दोनों झगड़ते हुए मिले। नेक्स्ट है, मेरे अधीन जो भी कर्मचारी काम करते हैं उन सबों का आकस्मिक अवकाश अनुमोदित करने के लिए मैं योग्य हूँ। शुद्ध बनेगा, मेरे अधीन जो कर्मचारी काम करते हैं उनका आकस्मिक अवकाश स्वीकृत करने के लिए मैं सक्षम हूँ, ना कि योग्य हूँ। तो देखिए समझ में आ रहे होंगे विविध एग्जाम्पल इसके। चलिए अगले उदाहरण की तरफ बढ़ते हैं। राम और श्याम बताए कि उन दोनों को दही नहीं अच्छी लगती। <clears throat> शुद्ध बन जाएगा, राम और श्याम ने बताया कि उन्हें दही अच्छा नहीं लगता। नेक्स्ट उदाहरण, नेपाल के पास चीनी सेनाओं के जवान को देखा गया। शुद्ध बनेगा, नेपाल सीमा पर चीनी सेना के जवान देखे गए। समझ में आ रहा होगा क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट, कदाचित यदि तुम दसवें कक्षा में प्रथम आ जाते हो तब मैं तुम्हें एक घड़ी पारितोषिक में दूंगा। तो देखिए कदाचित का भी प्रयोग कर दिया और यदि का भी प्रयोग कर दिया, शुद्ध बनेगा। यदि तुम दसवीं कक्षा में प्रथम आए तो मैं एक घड़ी तुम्हें उपहार स्वरूप दूंगा। नेक्स्ट, सड़क पर टहलते समय मेरी टोपी गिर गई। शुद्ध बनेगा, जब मैं सड़क पर टहल रहा था मेरी टोपी गिर गई। नेक्स्ट है, उसने कहा कि वह स्कूल जा रहा था। शुद्ध बनेगा, उसने कहा कि मैं स्कूल जा रहा हूँ। नेक्स्ट, बारहवें कक्षा में राम के प्रथम आने का समाचार सुन उसकी माँ फूलकर कुप्पी हो गई। शुद्ध बनेगा बारहवीं, ना कि बारहवें। बारहवीं कक्षा में राम के प्रथम आने का समाचार सुनकर उसकी माँ फूलकर कुप्पी हो गई। तो देखिए अशुद्ध केवल एक शब्द से हो गया, बारहवें के स्थान पर बारहवीं का प्रयोग होगा। नेक्स्ट, वह रोती रोती सो गई। शुद्ध बनेगा वह रोते रोते सो गई। नेक्स्ट उदाहरण, पिछले मंगलवार को कौन सा दिन था? शुद्ध बनेगा पिछले मंगलवार को कौन सी तिथि थी? क्योंकि पिछले मंगलवार को तो मंगलवार ही था भैया, कौन सी तिथि थी मतलब कौन सी दिनांक थी। नेक्स्ट, बालक फूट फूट कर चिल्ला रहा था कि उसकी माँ ने आ गई। तो देखिए शुद्ध क्या बनेगा, बालक फूट फूट कर रो रहा था कि उसकी माँ आ गई, न कि चिल्ला रहा था। नेक्स्ट उदाहरण, संभवतः पिताजी शायद शनिवार पर ही आएगा। तो देखिए शुद्ध बनेगा, संभवतः पिताजी शनिवार को आएंगे। नेक्स्ट और अंतिम उदाहरण है इस चैप्टर का या इस लेक्चर का, वो है उसके समय का अधिकांश भाग मित्रों के साथ गपशप में व्यर्थ ही नष्ट हो जाता है। तो देखिए शुद्ध बनेगा इसका, उसका अधिकांश समय मित्रों के साथ गपशप में नष्ट हो जाता है। तो देखिए ये इम्पोर्टेंट चैप्टर था, थोड़ा बड़ा है लेकिन बहुत ही लाभदायक है आपके लिए या उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो उन परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं जिनमें हिंदी ग्रामर या हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो भैया सलाह दी जाती है आप सभी विद्यार्थियों को वीडियो को प्रारंभ से अंत तक फिर से दोबारा देख लीजिए, दो तीन बार देख लेना, कंठस्थ कर लेना, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक से समझाया, छोटी छोटी चीज़ पकड़ी है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और दोबारा तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है। सारे के सारे फैक्ट क्लियर हो गए होंगे, नहीं हो गए हैं तो फिर से रिवीजन मार लीजिएगा दो तीन बार। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो, ये चैप्टर, ये लेक्चर कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद ये जो बेल आइकन दिख रहा है इसको क्लिक कर देना ताकि जो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन है आपको करेक्ट टाइम पर मिल जाए, क्योंकि मैं पूरी हिंदी कवर कराने वाला हूँ इस चैनल पर।
बाकी इस वीडियो को अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर देना। और हाँ, मेरे फेसबुक जो पेज का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में साइड में लिखा है अबाउट में, नीचे जाकर उस पर क्लिक कर देना और फेसबुक पेज को लाइक कर देना। उस पर भी मैं कंटिन्यू अपडेट रहता हूँ और कोई ना कोई चीज़ उस पर डालता रहता हूँ जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण होती है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।